क्या आपको भी आंखों के सामने काले रंग के मच्छर, मक्खी या बालों के गुच्छों जैसे कुछ झुंड आकृतियां दिखाई देती हैं? सफेद बैकग्राउंड पे देखते समय या आसमान की तरफ देखते समय कुछ काले रंग की जो आकृतियां दिखती हैं उसी को फ्लोटर्स कहते हैं। नमस्कार, मैं Dr. Dinesh Sharma Prakash Nethralaya एवं पंचकर्म केंद्र से आज के video में मैं आपको बताऊंगा फ्लोटर्स क्या है। फ्लोटर्स एक्चुअली कोई डिजीज नहीं है, ये एक डिजीज का सिम्टम हो सकता है। फ्लोटर्स देखिए दो तरह के होते हैं, हर व्यक्ति को फ्लोटर्स दिखाई देते हैं। एक वो फ्लोटर्स जो फिजियोलॉजिकल रेंज में है, एक वो फ्लोटर्स जो किसी बीमारी की वजह से पैथोलॉजिकल ओरिजिन के कारण आते हैं। आगे बढ़ने से पहले आंख की स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा सा समझते हैं। सबसे आगे का हिस्सा कॉर्निया, उसके पीछे लेंस, लेंस के पीछे विट्रस कंपार्टमेंट जिसमें शहद जैसा गाढ़ा लेकिन ट्रांसपेरेंट एक जेल होता है जिसको हम विट्रस ह्यूमर के नाम से जानते हैं, और उसके पीछे रेटिना, रेटिना से सारी नर्व्स मिलके एक ऑप्टिक नर्व बन के ब्रेन में जाती है। देखिए जो जेल है विट्रस, उसके अंदर किसी वजह से अगर कोई गदलापन आ जाए, बीमारी के कारण भी आ सकता है, एजिंग की वजह से आ सकता है, बढ़ती उम्र के कारण, या बहुत सारे उसकी वजह हो सकती है जिसकी वजह से वो ट्रांसपेरेंट जेली अगर उसमें गदलापन आ जाए तो जब लाइट पड़ेगी प्यूपिल के अंदर से जाकर और उस पार्ट के ऊपर पड़ेगी जहां वो गदलापन है, तो उसकी छाया रेटिना के ऊपर पड़ती है जो हमें फ्लोटर्स के रूप में दिखाई देती है। फ्लोटर्स जैसा मैंने बताया एक सिम्टम है, डिजीज नहीं है, इसकी अलग अलग वजह हो सकती हैं। मैं आपको बताता हूं फिजियोलॉजिकल फ्लोटर्स। रेटिना के ऊपर एक ब्लाइंड स्पॉट होता है जिसके अंदर नजर नहीं होती, उस नजर की वजह से भी हमें फ्लोटर्स दिखाई देते हैं, जो मुझे भी दिखते हैं, आप सबको दिखते हैं। लेकिन वो फ्लोटर्स फिजियोलॉजिकल रेंज में हैं, उनको अगर हम गौर करके देखना चाहेंगे तो ही हमें वो दिखाई देंगे। जब हम रूटीन में रोजमर्रा की अपनी एक्टिविटीज में काम कर रहे हैं तो हमें वो फ्लोटर्स, वो काले धब्बे कतई परेशान नहीं करते, वो डिजीज के लेवल पर नहीं होते हैं। बट दूसरी तरफ अगर वो फ्लोटर्स कुछ ज्यादा हो जाएं, ज्यादा डार्क हो जाएं, ज्यादा गहराई में दिखाई दें, ज्यादा मात्रा में दिखाई दें, तो जरूर उसके पीछे कोई वजह हो सकती है, शायद कोई रोग की शुरुआत ना हो। जो लिस्ट आपको अभी स्क्रीन पे दिखाई दे रही है ये प्रोबेबल रीजन हो सकते हैं जिन जिन बीमारियों में हमें फ्लोटर्स दिखते हैं। Diabetic retinopathy, uveitis, vitritis, age related macular degeneration, glaucoma, dry eyes, central serous retinopathy, ये और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जिनकी वजह से आंख में फ्लोटर्स आ सकते हैं। आंख में फ्लोटर्स जब हम दिखाई दें और अगर हमें ज्यादा मात्रा में दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब आंख में कुछ ज्यादा दिक्कत वाली बात हो सकती है। रेटिनल डिटैचमेंट एक ऐसी कंडीशन है जब एक बहुत ज्यादा मात्रा में एकदम से, आज आराम से सोए हैं, अगले दिन सुबह उठेंगे तो एकाएक बहुत ज्यादा मात्रा में हमें फ्लोटर्स दिखाई देने लग जाएं, काले रंग के धब्बे दिखाने लग जाएं, तो आपको इमीडिएट डॉक्टर से संपर्क करने की जरूरत पड़ेगी। वो एक इमरजेंसी की कंडीशन भी हो सकती है। अगर तुरंत उपचार नहीं किया गया तो आप पेशेंट नजर को भी खो सकता है। इसलिए ऑब्जर्व करें फिजियोलॉजिकल रेंज में है या पैथोलॉजिकल रेंज में है। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स संपर्क करते हैं कि मुझे फ्लोटर्स दिखाई दे रहे हैं, हमने चेकअप किया, रेटिना में कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो अलग अलग दस जगह भी दिखा चुके हैं, उनको कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन नहीं है। तो मैंने जैसा कि बताया था कि फिजियोलॉजिकल जो फ्लोटर्स हैं किसी वजह से अगर थोड़े ज्यादा दिख रहे हैं तो वो एक साइकोलॉजिकल इवेंट है, उनको नजरअंदाज करें, उन पर ध्यान ना दें। अगर वाकई में कोई पैथोलॉजिकल कंडीशन का फ्लोटर आपको दिखाई दे रहा है तो उसके पीछे के कारण को खोजना है हमें। डायबिटीज की वजह से विट्रस के अंदर अगर ब्लड वेसल्स में लीकेज हो रही है, ब्लड आया हुआ है, उसके कारण फ्लोटर्स दिखाई दे रहे हैं, तो हमें उसका इलाज करना है, विट्रस हेमरेज का इलाज करना है, डायबिटिक रेटिनोपैथी का इलाज करना है। अगर एज रिलेटेड मैकुलर डिजेनरेशन में रेटिना के अंदर जो स्कार बन गए हैं, ड्रूजन्स हैं, उसकी वजह से फ्लोटर्स दिखाई दे रहे हैं, तो हमें उनका इलाज करना है। एजिंग प्रोसेस के कारण, बढ़ती उम्र की वजह से अगर फ्लोटर्स आ रहे हैं तो हमें एज रिलेटेड कंडीशंस जो है वहां कैसे सपोर्ट दी जा सकती है, उन सब चीजों को समझना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन होती है पैथोलॉजिकल मायोपिया, हाई मायोपिया, जिसमें चश्मे का नंबर माइनस चार, माइनस पांच, कई दफा और ज्यादा माइनस छह, आठ, माइनस दस, बारह, पंद्रह तक भी चला जाता है। इस पैथोलॉजिकल मायोपिया की कंडीशन में फ्लोटर्स अक्सर दिखाई देते हैं, क्योंकि ये एक डिजनरेटिव कंडीशन है जो उम्र की वजह से नहीं आती, यंग एज में आ जाती है। इसलिए यंग एज में आई हुई इस पैथोलॉजिकल कंडीशन के लिए आपको डॉक्टर से नियमित संपर्क करना ही चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि वो फ्लोटर्स ज्यादा मात्रा में होके किसी कॉम्प्लिकेशन को डेवलप कर दें, विट्रस डिटैचमेंट ना हो जाए कहीं, या रेटिना में भी दूसरी कॉम्प्लिकेशन, डिटैचमेंट जैसी कॉम्प्लिकेशंस का आने का डर रहता है। इसलिए टाइमली इवेल्युएशन कराना, फ्लोटर्स किसी भी वजह से फ्लोटर्स हैं तो उनको टाइमली इवेल्युएशन कराना ही चाहिए। यूवीआइटिस और ड्राई आई जैसी या फिर आई एलर्जी जैसी कई ऐसी बीमारियां भी हैं जिसमें पोस्ट मेडिसिनल यूज के बाद, यानी कि उस बीमारी का इलाज करने के लिए जो दवाइयां इस्तेमाल की, उन दवाइयों के साइड इफेक्ट की वजह से भी कई बार लेंस में चेंजेस आके या विट्रस में वो गंदगी पैदा होके उसकी वजह से भी हमें फ्लोटर्स दिखाई देते हैं। यहां भी हमें मूल बीमारी का इलाज करना है। जैसे मैंने बताया, फ्लोटर सिर्फ एक सिम्टम है, ड्राई आईज की वजह से भी ये दिक्कत हो सकती है, यूवीआइटिस के अंदर भी ऐसा देखने में मिलता है, और अगर इन्फ्लामेशन का लेवल विट्रस में ही है, विट्राइटिस जिसको कहते हैं, तो वहां तो फ्लोटर्स दिखेंगे ही दिखेंगे। ट्रीटमेंट की अगर बात की जाए तो हमें मूल बीमारी का इलाज करना है, जैसे कि मैंने बताया, और वो एक वीडियो में बताना संभव नहीं है। जैसे डायबिटीज की वजह से अगर फ्लोटर्स आ रहे हैं तो हमें डायबिटिक रेटिनोपैथी का इलाज करना होगा, यूवीआइटिस की वजह से अगर फ्लोटर्स आ रहे हैं तो हमें पहले यूवीआइटिस का इलाज करना होगा, अगर ये एज रिलेटेड मैकुलर डिजेनरेशन की वजह से फ्लोटर्स आ रहे हैं तो उसका इलाज करना है। पैथोलॉजिकल मायोपिया की वजह से अगर पेशेंट को काले धब्बे दिखाई दे रहे हैं तो हमें मायोपिया के लिए एक प्लानिंग ट्रीटमेंट को प्लान करना पड़ेगा जिसकी वजह से डिजेनरेशन को प्रिवेंट किया जा सके। लेकिन अगर ये फ्लोटर्स फिजियोलॉजिकल रेंज में है और आपको ज्यादा मात्रा में दिखाई दे रहे हैं, डिजेनरेशन अभी आई नहीं है लेकिन आने का डर है, तो ऐसी कंडीशनों में कुछ ऐसी टिप्स आपको बताता हूं जिसका घर पे ही प्रयोग करने से आप फ्लोटर्स को मिनिमाइज कर पाएंगे, आगे बढ़ने से रोक पाएंगे, किसी डिजीज कंडीशन में डेवलप होने से उसको बचा पाएंगे। सबसे पहला पॉइंट है, रात को सोते समय हर रोज दो दो बूंद गाय का घी आंख के अंदर डालना चाहिए। इंडियन काउ घी का इस्तेमाल आंख में करने से डिजनरेटिव इफेक्ट को रिवर्स किया जा सकता है। जो विट्रस के अंदर डिजनरेशन आई है, थोड़ी वीकनेस आ रही है, रेटिना में भी अगर कुछ वीकनेस है, तो उन सब चीजों को थोड़ा स्ट्रेंथन हम कर सकते हैं जिससे फ्लोटर्स में काफी कमी देखने को मिलती है। दूसरा पॉइंट है, तिल का तेल दो दो बूंद हर रोज सुबह नाक में डालना चाहिए। उससे भी हमारे गर्दन के पूरे जो गर्दन से ऊपर का जो हिस्सा है, अब चाहे वो आंख है, नाक है, कान है, उन सब चीजों को स्ट्रेंथन कर सकते हैं। उसकी क्लींजिंग भी होती है और रेटिना को भी ताकत देने में उससे मदद मिलती है। जो लोग कंप्यूटर प्रोफेशनल्स हैं, जिनको पूरा दिन कंप्यूटर सिस्टम के सामने काम करना पड़ता है या फिर मोबाइल का जो इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं, वो भी एक वजह हो सकती है फ्लोटर्स के बढ़ने की। तो आप अपना स्क्रीन टाइम को थोड़ा मॉनिटर करें, वॉच करें, उसको कम से कम रखने की कोशिश करें। खासतौर पर मोबाइल का प्रयोग कम रोशनी के अंदर अगर हम मोबाइल का स्क्रीन का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे तो आंखों में नेगेटिव इफेक्ट आकर के डिजेनरेटिव चेंजेस डेवलप होते हैं और पहली शुरुआत के रूप में फ्लोटर्स एक सिम्टम हो सकता है जो पेशेंट को परेशान करने लग जाते हैं। अगले पॉइंट में बात करूंगा मैं डाइजेशन की। अगर आपका डाइजेशन सही नहीं है, जो भी आप खा रहे हैं, किस क्वालिटी का फूड ले रहे हैं, नरिशमेंट प्रॉपर मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, या सिर्फ फास्ट फूड खाते हैं, जो चीज़ें शरीर में जाके प्रॉपर नरिशमेंट नहीं दे रही, उनकी वजह से भी डिजेनरेटिव चेंजेस आंख में डेवलप होकर फ्लोटर्स की शुरुआत हो सकती है। अगला पॉइंट है नींद। ऑप्टिमम लेवल पर सही समय पर अगर नींद पूरी हो तो बॉडी के अंदर डिजनरेशन नहीं आती है। तो आप अपनी नींद को भी इंश्योर करें कि 6 से 8 घंटे के बीच में जिससे जितनी एक नॉर्मल व्यक्ति को नींद की जरूरत होती है उसको इंश्योर करें, तो फ्लोटर्स में आप पाएंगे कि थोड़ा सा आपको पॉजिटिव साइड में रिजल्ट देखने को मिलेगा। एक छोटा सा उपाय मैं आपको बताता हूं। एक चम्मच त्रिफला पाउडर और एक चम्मच मुलठी पाउडर, ये दो चीजों को एक गिलास पानी में बॉईल करें और जब वो पानी आधा गिलास रह जाए तो छलनी के अंदर कॉटन लगा के उससे फिल्टर करें। आई वॉश कप में उस पानी को डाल के उसे आईज की वॉशिंग करने से, रात में आंख में घी का इस्तेमाल करने से, ये दो चीजें अगर एक साथ की जाएं तो फ्लोटर्स को घर पे रह के ही रिड्यूस किया जा सकता है। ये सारी चीजें मैं उनके लिए बता रहा हूं जहां फ्लोटर्स फिजियोलॉजिकल रेंज में है। अगर कोई अंडरलाइंग पैथोलॉजी है, कोई डिजीज है जिसकी वजह से फ्लोटर्स डेवलप हो रहे हैं, डॉक्टर से बात करनी ही पड़ेगी। अगर आप भी फ्लोटर्स की समस्या से जूझ रहे हैं, आप हमारे नंबर पे बात कर सकते हैं, अपनी डिजीज के बारे में डिस्कस कर सकते हैं, या हमें इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे भी डिटेल्स अपनी भेज सकते हैं। उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप हमें कमेंट करके बताएं कि फ्लोटर्स से संबंधित और कौन सी बात ऐसी रह गई जो आप जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। आप हमारे नंबर्स पे भी बात कर सकते हैं, हमें इसी नंबर पे व्हाट्सएप पे भी आप पिंग कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर नए आए हैं तो Subscribe जरूर करें। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मां कश्चित् दुख भाग भवेत्। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।